बाबा राम देव भारत और दुन्या भर में सबसे प्रसिद्ध भारत्य योग गुरु है। बाबा राम देव अक्सर अपने कार्यक्रमों, टिपडियों और परोपकारी गतिविद्यों के लिए चर्चा में रहते है। लेकिन अब योग गुरु सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहे है। बाबा राम देव ने नई दमदार लैंड रोवर डिफेंडर 130 SUV खरीदी है। उन्होंने ये कार डेड़ करोड रुपे में खरीदी है। एक विडियो में बाबा राम देव को सेडोना रेड कार का निरिक्षन करते हुए देखा गया, जो केवल शीर संसकरन के लिए ही सीमित है और फिर वे कार में बैठ गए। वह बस प्रतिष्टित लकड़ी की चपले और अपनी सामान्य पोशाक पहने हुए थे। उनके साथ कार में अन्यों लोग भी बैठे थे। कार चलाते हुए उनका एक विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया। कार की कीमत देखकर लोग हैरान रहे गए। इंस्टाग्राम पर एक आटो मोबाइल पेज ने ये दावा किया है कि रामदेव ने कार खरीदी नहीं है और ये कार उन्हें पतांजली समुवा के CFA दिव्यांशू केसरवानी ने उपहार में दी है। बाबा रामदेव महिंद्रा एक स्यूवी 700 स्यूवी में याद्रा करते थे। उन्हें कई मौकों पर बाइक चलाते हुए भी देखा गया है। अब उन्हें एक लैंड रोवर गिफ्ट की गई। बाइक है उन्हें एक रामदें देखा का Jup जो़ख। कर क्क कर देखा करक्कम material का जद फिस्तित कम रचेवी एक सिरूशनुप को